सो गाइस, ये है Motorola Edge 50 Pro। अगर आपके पास ये फ़ोन है या फिर आप लेने जा रहे हो, ऐसे में जो 20 साइज सेटिंग है जो आपको फ़ोन लेने के बाद जो चेंज करनी है, जो कि मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। फर्स्ट सेटिंग जो यहाँ पर आपको चेंज करनी है वो है कंट्रोल पैनल की। जो कंट्रोल पैनल है कुछ तरह का है जिसको आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। सिंपली सेटिंग पर जाएंगे और सेटिंग पर जाने के बाद जाना आपको होम एंड लॉक स्क्रीन पे, then जाना कंट्रोल सेंटर पे। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, क्लासिक स्टाइल, मॉडर्न स्टाइल। जो क्लासिक स्टाइल है वो कुछ इस तरह का है। अगर आप यहाँ पर जो इसको चेंज करेंगे मॉडर्न स्टाइल में, तो मॉडर्न स्टाइल में क्या होगा भाई, ये कुछ तरह का यहाँ पर जो नज़र आने वाला। तो फिलहाल हमने इसको मॉडर्न स्टाइल में कर दिया है। Then जो आपको कुछ तरह का ये नज़र आएगा, देख सकते हैं लेवल वगैरह इस पर नज़र नहीं आ रहे। बेसिकली यहाँ पर सिंपल सेटिंग वगैरह यहाँ पर नज़र आ रही है। तो सिंपली पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करके शो लेवल पे क्लिक करके लेवल भी आप जो यहाँ पर शो कर सकते हैं, जो कि आपको नजर आने लगे। सो गाइस, नेक्स्ट सेटिंग है लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन की। बेसिकली लॉक स्क्रीन में जो यहाँ पर क्लॉक वगैरह नजर आती है, जो नोटिफिकेशन वगैरह नजर आते हैं, उसके स्टाइल को यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। इसके लिए सिंपली यहाँ पर स्क्रीन पर लॉन्ग प्रेस करना होगा तो कस्टमाइज लॉक स्क्रीन का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर जाएंगे और then कुछ तरह का इंटरफेस नजर आएगा। यहाँ पर क्लॉक पे आप क्लिक करके जो क्लॉक के स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। एक बार और क्लिक करेंगे यहाँ पर जो फॉन्ट के स्टाइल को और कलर वगैरह को भी चेंज कर सकते हैं। और नीचे की तरफ जो देख रहे हैं ये नोटिफिकेशन स्टाइल है जिसको आप जो चेंज कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हैं लिस्ट में, तो लिस्ट में लिस्ट टाइप की नजर आएगी, नोटिफिकेशन किस तरह का आएगा, चाहे यूट्यूब का है चाहे मिस कॉल का है, कोई भी। और चिप वाली फॉर्म में तो चिप टाइप की यहाँ पर बनी हुई नजर आएगी, बबल वाली फॉर्म में जो बबल वगैरह बनी नजर आएंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंगली चूज़ कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पर जो ये शॉर्टकट है, एक शॉर्टकट ये है, एक ये, इसको भी आप जो चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। जैसे कि यहाँ पर मैं अभी चूज़ कर लेता हूँ कि मैसेज मैंने चूज़ कर लिया यहाँ पर, और इस साइड में मैंने चूज़ कर लिया भाई, यहाँ पर मैं कर लेता हूँ कैमरा। तो उसके बाद जो कुछ तरह का सेटअप हो जाएगा। मैं एक बार इसको जो स्टाइल वगैरह भी यहाँ पर जो चेंज कर लेता हूँ, जैसे मैंने ये चेंज कर लिया। और उसके बाद जैसी स्क्रीन यहाँ पर जो लॉक होगी तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन में कुछ तरह के यहाँ पर जो लॉक स्टाइल नजर आएगा। और दूसरा जो यहाँ पर नोटिफिकेशन वगैरह बबल वगैरह फॉर्म में नजर आने वाले हैं। तो गाइस नेक्स्ट सेटिंग जो आप चेंज कर सकते हैं वो है ऐप के आइकन की शेप को आप चेंज कर सकते हैं और उसके साइज को भी चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपके स्क्रीन पर लॉन्ग प्रेस करना होगा, then जाना होगा पर्सनलाइज पे, और यहाँ पर देख सकते हैं आइकन शेप का ऑप्शन, इस पर जाएंगे। यहाँ से जो आप आइकन वगैरह जो चेंज कर सकते हैं इसको सेव कर देंगे। और then यहाँ पर साइज को चेंज करने के लिए आपने फिर से स्क्रीन पे लॉन्ग प्रेस करना होगा, जाना होगा हम सेटिंग पे, और यहाँ पर जो आइकन साइज का ऑप्शन मिल जाता है जो कि यहाँ पर लार्ज पे, इसको आप जो अपने हिसाब से स्मॉल और लार्ज जो सिलेक्ट कर सकते हैं जैसे भी आप करना चाह रहे हैं। सो गाइस नेक्स्ट सेटिंग जो है वो है वॉलपेपर इफेक्ट की, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग सेटिंग है। सिंपली डिस्प्ले पर लॉन्ग प्रेस करेंगे और वॉलपेपर पे जाएंगे और यहाँ पर जो लॉक स्क्रीन पे इस तरह से क्लिक करेंगे, जो भी वॉलपेपर लगा होगा पहले तो आप उसको क्रॉप वगैरह कर सकते हैं अगर क्रॉप आप उसको करना चाह रहे हैं, और दूसरा इफेक्ट ऐड कर पाएंगे यहाँ पर क्लिक करके। तो इसमें काफ़ी सारे इफेक्ट मिल जाते हैं। एनिमेट में आपको जूम मिल जाएगा, स्वे मिल जाएगा, रिपल मिल जाएगा, स्नो मिल जाएगा और रेन मिल जाएगा। वही स्टाइलाइज में जाएंगे, यहाँ पर काफ़ी सारे फिल्टर मिल जाएंगे जो आप अपने अकॉर्डिंगली चूज़ कर सकते हैं। बाकी अदर में आप जो इसकी इंटेंसिटी बढ़ा सकते हैं, जैसे लाइक आप ब्लर वगैरह बढ़ाना चाह रहे हैं तो उसे एडजस्ट कर सकते हैं कितना ब्लर रखना है। बाकी ब्राइटनेस वगैरह भी आप जो बढ़ा सकते हैं जितने भी आप रखना है यहाँ पर चाह रहे हो। सो एनिमेट में सबसे बेस्ट जो यहाँ पर निकल कर आने वाला वो आने वाला है भाई यहाँ पर रिपल वाला, जो कि काफ़ी कूल लगता है। अगर यहाँ पर हम इसको सेट कर दें तो सेट करेंगे home screen and lock screen पे, then जो कुछ तरह का व्यू यहाँ पर रहने वाला है, जैसे स्क्रीन पे कुछ भी कहीं पर भी क्लिक होता है तो ऐसा फील होता है जैसे कि डिस्प्ले के अंदर पानी भरा हुआ है। सो गाइस नेक्स्ट सेटिंग जो आपको करनी है वो है double tap to screen on off. Basically display पे इस तरह से टैप करेंगे तो स्क्रीन ऑफ हो जाएगी, फिर इस तरह से टैप करेंगे तो यहाँ पर जो स्क्रीन ऑन हो जाएगी, जो कि बाय डिफॉल्ट यहाँ पर ऑफ ही रहती है। इसको यहाँ पर अनेबल आपको करना पड़ेगा, ऑन करना पड़ेगा। तो इसके लिए जाएंगे सेटिंग में, सेटिंग में जाएंगे होम एंड लॉक स्क्रीन में, नीचे की तरफ यहाँ पर लॉक स्क्रीन है, इस पर जाएंगे। फिर नीचे की तरफ यहाँ पर है जंप टू लॉक स्क्रीन, इस पर जाएंगे, जो कि बाय डिफॉल्ट यहाँ पर ऑफ रहता है, इसको यहाँ पर ऑन कर देना है। Then जाएंगे बैक, फिर जाएंगे put the display to sleep, जो कि बाय डिफॉल्ट यहाँ पर ऑफ होता है, इसको भी यहाँ पर अनेबल कर देना है। उसके बाद इसको अनेबल करने के बाद जो आप जैसे डिस्प्ले पर डबल टैप करेंगे तो स्क्रीन ऑफ हो जाएगी और डबल टैप करेंगे तो स्क्रीन यहाँ पर जो ऑन हो जाएगी। इस तरह। सो गाइस नेक्स्ट सेटिंग है साइड बार फीचर की, जो कि काफ़ी यूजफुल फीचर है। इसके लिए आपको जाना है सेटिंग पर, then जाना जेस्चर पे, then आपको जाना है साइड बार वाले ऑप्शन पे। आपने सिंपली इसको यहाँ पर अनेबल कर देना। उसके बाद जो यहाँ पर कुछ तरह का आइकन साइड में नजर आएगा, इसको इस तरह से करेंगे तो काफ़ी सारे शॉर्टकट यहाँ पर जो निकल कर आ जाएंगे और इसको चेंज भी आप कर सकते हैं। जो भी आप इसमें कुछ चीज़ें और ऐड करना चाहते हैं, रिमूव करना चाह रहे हैं, सिंपली ऐड कर सकते हैं। जैसे लाइक इंस्टाग्राम में यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ तो इंस्टाग्राम पे मैं क्लिक कर दूंगा और जैसे यहाँ पर से कुछ भी मेरे को रिमूव करना तो माइनस पे क्लिक कर देंगे तो साइड बार में सारी चीज़ें इस तरह से नजर आती हैं। आप इसको लॉन्ग प्रेस करके उठा के कहीं भी मूव कर सकते हैं। लाइक इस साइड में भी आ जाएगा, इस साइड में भी आ जाएगा और इसकी पोजीशन को ऊपर नीचे भी चेंज कर सकते हैं जहाँ भी आप रखना चाहते हैं। जो यहाँ पर ये साइड में नीचे की तरफ आ जाएगा, यहाँ से भी निकल जाएगा, तो इसको हिसाब से चेंज कर सकते हैं। दूसरा इसी से आप जो मल्टी विंडो भी ओपन कर सकते हैं। लाइक मैंने यहाँ पर गैलरी ओपन कर ली, फिर से जाऊँगा यहाँ पर मैं गूगल क्रोम ओपन कर लूँगा, तो इस तरह से मल्टी विंडो यहाँ पर ओपन हो जाती है। और फिर से जाऊँगा यहाँ पर जो मैसेज भी ओपन कर लूँगा, यहाँ पर फेसबुक ओपन कर लूँगा। तो इस तरह से काफ़ी सारी विंडो यहाँ पर ओपन हो जाएंगी, जिसे आप जो अपने हिसाब से कहीं पर भी मूव कर सकते हैं। तो इस तरह से आप जो काफ़ी सारी विंडो ओपन कर सकते हैं और कहीं पर भी जो मूव इसको कर सकते हैं अपने हिसाब से। सो गाइस नेक्स्ट सेटिंग है स्वाइप टू स्प्लिट की। बेसिकली आप जो इसमें दो मल्टी विंडो ओपन कर सकते हैं, सिंपली साइड बार से तो कर ही सकते हैं। इसके लिए जैसे मैंने यहाँ पर सेटिंग ओपन कर ली और जो यहाँ पर मैं ओपन कर लेता हूँ फ्लिपकार्ट। ऐसे में अगर मैं इस तरह से स्वाइप करता हूँ तो यहाँ पर जो स्प्लिट विंडो ओपन हो जाएगी। जैसे सेटिंग ओपन हो रखी है, अभी किसी में एक पर्टिकुलर ऐप पे क्लिक कर देता हूँ तो इस तरह से देखते हैं स्प्लिट स्क्रीन में दो विंडो यहाँ पर ओपन हो जाती है। तो इसके लिए आपको सिंपली जाना होगा सेटिंग पर, जाना होगा फिर जेस्चर में, then जाना स्वाइप टू स्प्लिट को और यहाँ आपने यहाँ पर इसको एनेबल कर देना है, तो इस फीचर को आप यूज़ कर पाएंगे। सो गाइस नेक्स्ट सेटिंग है आंखों की प्रोटेक्शन की। बेसिकली जब भी हम फ़ोन को जो लो लाइट में यूज़ करते हैं तो डिस्प्ले पे फ्लिकरिंग देखने को मिलती है। ऐसे में अगर देख सकते हैं ब्राइटनेस अगर मैं इसकी कम करता हूँ, मान लो यहाँ पर ब्राइटनेस मैंने इतनी कर दी, तो भी आप देखना यहाँ पर डिस्प्ले में ना फ्लिकरिंग देखने को मिल रही है, कुछ तरह की लाइनिंग यहाँ पर जा रही है वाइट वाइट, जो कि आंखों के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक है। इसको आप जो बंद कर सकते हैं, इसके लिए जाना होगा सेटिंग पर, then जाना होगा डिस्प्ले पर और नीचे तो जाना होगा फ्लिकर प्रिवेंशन को इस देना है। Then यहाँ पर हम लो करते हैं तो किस तरह की फ्लिकरिंग यहाँ पर देखने को नहीं मिलती। इसलिए जब भी लो लाइट में फ़ोन को यूज़ करें तो हमेशा फ्लिकरिंग को एनेबल करके रखें।
सो गाइस, नेक्स्ट सेटिंग जो आपने करनी जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऐसे में जैसे कि व्हाट्सअप पे कुछ मैसेज लॉक करके डिलीट कर देते हैं, उन मैसेज को भी आप पढ़ पाएंगे, किसी भी अलग से ऐप की यहाँ पर ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। इसके लिए आपको सिंपली जाना होगा सेटिंग में, सेटिंग में जाना आपको नोटिफिकेशन पे, और यहाँ पर जाना है अपना नोटिफिकेशन हिस्ट्री को, यहाँ पर आपने इसको इनेबल कर देना है। उसके बाद अगर हम व्हाट्सअप पे जाएँ, जैसे कुछ मैसेज हमें आए हुए थे जो कि डिलीट यहाँ पर कर दिए गए हैं, तो ऐसे में इन मैसेज को भी हम रीड कर सकते हैं। इसके लिए वापस जाएंगे फिर से नोटिफिकेशन हिस्ट्री पर, और यहाँ पर जो नीचे की तरफ देख सकते हैं नोटिफिकेशन आ रहा है, जिसमें दो नोटिफिकेशन दिखा रहा है जो मैसेज हमें आए थे। बेसिकली इसको एनेबल करके जो आप व्हाट्सएप पे डिलीट किए गए मैसेज को भी पढ़ सकते हैं। इसमें टाइमिंग जो रहती है 24 आवर्स की रहती है। सो गाइस, नेक्स्ट सेटिंग जो आपने करनी है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफ़ी लोग इस चीज़ से परेशान भी रहते हैं। बेसिकली जब भी आप कॉल पर कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट करते हैं, एक अनाउंसमेंट होती है जिसे आप जो Motorola Edge 50 Pro में बंद कर सकते हैं सेटिंग करके। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरह की अनाउंसमेंट आपको सुनाई देती है।
This call is now being recorded.
So guys, जब भी कॉल रिकॉर्डिंग करते हैं तो इस तरह की अनाउंसमेंट होती है कि कॉल रिकॉर्ड की जा रही है। ऐसे में सामने वाले पर्सन को पता लग जाता है भाई उसकी कॉल रिकॉर्ड की जा रही है। इस चीज़ को आप यहाँ पर बंद कर सकते हैं। सिंपली आपने डायलर को ओपन कर लेना, then 3 dot पे जाएंगे और यहाँ पर जाना आपने सेटिंग पे, then नीचे की तरफ ऑप्शन है यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग का, इस पर जाना है। तो यहाँ पर आपने ना play audio tone instead of disclaimer को एनेबल कर देना। तो उसके बाद क्या होगा, यहाँ पर अनाउंसमेंट की जगह जो यहाँ पर एक टोन बजने वाली जो मैं आपको सुना देता हूँ। सो गाइस, इस बार जब हमने कॉल रिकॉर्डिंग को स्टार्ट किया, जस्ट सिंपल सा एक बीप वाला साउंड बजा। ऐसे में जो सामने वाले पर्सन को बिल्कुल भी यहाँ पता नहीं लगने वाला भाई यहाँ पर कॉल रिकॉर्ड की जा रही। सो गाइस, नेक्स्ट सेटिंग है dark theme for all app. Basically अभी हमने फ़ोन को जो डार्क मोड में किया हुआ है, लेकिन कुछ ऐप यहाँ पर जो डार्क मोड में ओपन नहीं होते, जैसे कि यहाँ पर फ्लिपकार्ट हो गया या फिर अमेजोन हो गया। ऐसे में इस सेटिंग को करके जितने भी ऐप आपके फ़ोन में होंगे सभी डार्क मोड में यहाँ पर ओपन होंगे। तो इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग पर और नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हुए अबाउट फ़ोन पर, और यहाँ पर जाना है डिवाइस आइडेंटिफायर पर। Then build number पे लगभग 6 से 7 बार यहाँ पर टैप करेंगे और यहाँ पर पिन डाल देंगे और एंटर कर देंगे। ऐसे में जो यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन एनेबल हो जाएगा। इसके बाद आपको जाना पड़ेगा बैक, यहाँ पर जाना सिस्टम में और यहाँ पर जाना डेवलपर ऑप्शन में। नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर ऑप्शन देख सकते हैं ओवर राइट फोर्स डार्क का, इसको एनेबल कर देना। इस सेटिंग को करने के बाद जो सभी ऐप जो यहाँ पर डार्क मोड में ही ओपन होने वाले हैं, चाहे उनको आपने डार्क मोड में किया हो या ना किया हो। सो गाइस, नेक्स्ट सेटिंग जो आपने करनी है जो कि आपके फ़ोन की बैटरी को लाइफ को बढ़ाएगा, इसके लिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग पर, then जाना होगा बैटरी पर और यहाँ पर आपने जो ऑप्टिमाइज चार्जिंग को एनेबल कर देना है। इसमें क्या होगा, फ़ोन आपके जो चार्जिंग पैटर्न को फॉलो करेगा, आप किस टाइम पे फ़ोन को चार्ज करते हो, कितना यूज़ करते हैं। और दूसरा आपने यहाँ पर ओवर चार्ज प्रोटेक्शन को भी एनेबल कर देना है। इससे आपके फ़ोन की बैटरी की लाइफ बढ़ेगी, बैटरी जल्दी यहाँ पर ख़राब नहीं होगी। और ध्यान रखना है ऑप्टिमाइज चार्जिंग को अगर आप एनेबल कर देंगे तो फ़ोन आपका स्लो चार्ज करेगा। इस केस में ना आपने चार्ज बूस्ट को एनेबल कर देना। अगर इमरजेंसी केस में आप कहीं हैं इसमें फ़ोन जल्दी चार्ज होगा, हीट भी होगा, लेकिन बैटरी की लाइफ जो कम हो जाएगी, इसलिए इमरजेंसी केस में ही चार्ज बूस्ट का इनेबल करना, अदरवाइज ऑप्टिमाइज चार्जिंग पे ही फ़ोन को चार्ज करना। बैटरी के परसेंटेज को इनेबल करने के लिए शो बैटरी परसेंटेज पे क्लिक कर सकते हैं, इसको इनेबल कर सकते हैं। यहाँ पर बैटरी का परसेंटेज शो करने लगेगा। सो गाइस, अगर आप यूट्यूब को बैकग्राउंड में प्ले करना चाह रहे हो तो भाई एक सेटिंग करके जो आप यूट्यूब को बैकग्राउंड में प्ले कर सकते हैं। इसके लिए सिंपली गूगल क्रोम को ओपन कर लेना। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यूट्यूब ओपन किया हुआ है। आपने इसको थ्री डॉट पर क्लिक करके जो डेस्कटॉप मोड में जो इनेबल कर देना है और यहाँ पर जो वीडियो को प्ले कर देना है। तो यहाँ पर वीडियो प्ले हो चुकी। अब यहाँ से जो इसको बंद कर देना है, स्क्रीन को लॉक कर दिया हमने। यहाँ पर फिर से अनलॉक करेंगे और यहाँ पर जो इसको प्ले कर देंगे। ऐसे में बैकग्राउंड में आपका यूट्यूब चलने लगा है, चाहे स्क्रीन को जो आप यहाँ पर ऑफ कर दीजिए। तो ये फीचर्स काफ़ी कमाल का है, बैकग्राउंड में जो आप यूज़ कर सकते हैं, यूट्यूब को प्ले कर सकते हैं यूट्यूब प्रीमियम ना होने के बाद भी। नेक्स्ट सेटिंग है फिंगरप्रिंट एनिमेशन की और एज लाइटिंग की। बेसिकली फिंगरप्रिंट एनिमेशन जब भी हम फ़ोन को अनलॉक करते हैं तो यहाँ पर एक एनिमेशन होता है, उसको आप जो चेंज कर सकते हैं, उसके स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। इसके लिए सिंपली स्क्रीन पर लॉन्ग प्रेस करना है और जाना है पर्सनलाइज में, then नीचे की तरफ जाना है यहाँ पर फिंगरप्रिंट एनिमेशन में। यहाँ पर तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, रेडियल वेव्स जो कि बाय डिफॉल्ट होता है, सेकंड आप चूज़ कर सकते हैं बूमरैंग कुछ इस तरह का होगा, और थर्ड यहाँ पर जो क्रोमा डायल करके जो इस चूज़ कर सकते हैं। और नीचे की तरफ है यहाँ पर एज लाइटिंग का। एज लाइटिंग को आपने एनेबल कर देना इनकमिंग कॉल्स के लिए, अलार्म के लिए, ऐप नोटिफिकेशन के लिए। तो ऐसे में जब भी कोई कॉल आएगी या फिर कोई नोटिफिकेशन वगैरह आएगा, साइडों पे कॉर्नर पे इस तरह की लाइट जलने लगेगी, जो कि यहाँ पर कलर भी आप जिसका चेंज कर सकते हैं, जो कि अभी है ब्लू कलर में, इसको आप कर सकते हैं ग्रीन में, पिंक में साइड लाइट जलेगी इस तरह की, ऑरेंज येलो कलर की लाइट जलेगी इस तरह से अगर आप इसको एनेबल करते हैं। सो गाइस, नेक्स्ट सेटिंग जो आपको मैं यहाँ पर बताने जा रहा हूँ जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है और जो काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है अपने आप में। जैसे आपके फ़ोन की स्क्रीन ऑफ है, आप फ़ोन को कुछ इस तरह से करेंगे तो यहाँ पर आपके फ़ोन का कैमरा ओपन हो जाएगा। दूसरा, स्क्रीन ऑफ में आपका फ़ोन के अगर आप इस तरह से हिलाएंगे इसको इस तरह से, तो यहाँ पर फ्लैश भी ऑन हो जाएगी। इस तरह से फिर से करेंगे तो फ्लैश यहाँ पर ऑफ हो जाएगी। इस सेटिंग को एनेबल करने के लिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग में, then आपको जाना पड़ेगा जेस्चर में, then नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हुए आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा क्विक कैप्चर में। तो यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है आपको क्विक कैप्चर का, इसको आपने इनेबल यहाँ पर कर देना है। और इस क्विक कैप्चर के नीचे है फास्ट टॉर्चर, इसको भी आपने यहाँ पर इनेबल कर देना। इस केस में जो आप अपने फ़ोन को इस तरह से करेंगे तो कैमरा ऑन हो जाएगा, और इस तरह से करेंगे तो यहाँ पर जो फ्लैश लाइट भी ऑन हो जाएगी और ऑफ भी इस तरह से हो जाएगी। सो गाइस, नेक्स्ट सेटिंग है क्विक लॉन्च की। इसके लिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग पर, then जाना है अपने जेस्चर पर, और then नीचे की तरफ जाना है क्विक लॉन्च पर। यहाँ पर अगर आप इसको एनेबल करते हैं तो फ़ोन पर डबल टैप करेंगे तो आप जो चाहें कुछ सेटिंग है जो ऐड कर सकते हैं। डबल टैप करने में वो ओपन हो जाएगी। सिंपली सेटिंग पे जाएंगे, यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं रिकॉर्डर और काफ़ी सारी चीज़ें, take screenshot, screen recorder, back to home. Even आप जो ऐप भी यहाँ पर से सिलेक्ट कर सकते हैं, कौन सा ऐप चाह रहे हैं कि ओपन हो जाए जब भी आप जो फ़ोन के पीछे डबल टैप करें। तो जैसे यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया यहाँ पर क्रोम को। तो क्रोम यहाँ पर ऐड कर दिया मैंने, और ऐसे में जब फ़ोन के पीछे मैं इस तरह से करता हूँ डबल टैप, तो यहाँ पर देख सकते हैं क्रोम यहाँ पर जो ओपन हो चुका है। तो ऐसे में आप जो भी अपने हिसाब से नीड है जो भी वो उसको ऐड कर सकते हैं। लाइक आप स्क्रीनशॉट भी ऐड कर सकते हैं, डबल टैप करने पे स्क्रीनशॉट हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट सेटिंग है पावर मेन्यू की। अभी पावर मेन्यू को ऑन करने के लिए क्या करना पड़ता है, यहाँ पर पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन को एक साथ जब प्रेस करते हैं तब जाके कहीं पावर मेन्यू आता है। इसको आप सिंगल की पे भी सेट कर सकते हैं, जस्ट पावर वाले बटन पर भी। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए जाना पड़ेगा सेटिंग पर, then जाना यहाँ पर जेस्चर पे, then यहाँ पर जाना press and hold power button पे। यहाँ पर ये डिजिटल स्टैंड पे सिलेक्ट है, इसको पावर मेन्यू पे कर देना। अब ऐसे में क्या होगा, सिंपली आप जब पावर बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर पावर मेन्यू आ जाएगा, जो कि काफ़ी इजी बना देता है फ़ोन को। अगर आप जो रिस्टार्ट करना चाह रहे हैं या फिर पावर ऑफ करना चाह रहे हैं, इस तरह से सेटिंग को कर सकते हैं। सो गाइस नेक्स्ट सेटिंग है यहाँ पर प्राइवेसी की। बेसिकली जब भी आप अपने फ़ोन को जो पिन से अनलॉक करते होंगे तो इस तरह का डायल पैड आता है, जो कि आइडियल नंबर में ही रहता है। बेसिकली सिंपल नंबर जो होते हैं जिस तरह से उस तरह से होता है। दूसरा, जब भी आप जो यहाँ पर नंबर प्रेस करते हैं वहाँ पर एनिमेशन टाइप का शो होता है, बेसिकली कौन सा बटन यहाँ पर जो प्रेस हो रहा है, आप इस सेटिंग को बंद कर सकते हैं। दूसरा, जो नंबर फॉर्म जो है ये आगे पीछे होकर आएंगे हर बार जब भी आप फ़ोन को अनलॉक करेंगे, इस सेटिंग को आप जो कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर जाना होगा फ़ोन के सेटिंग में। सेटिंग में जाके आपको जाना पड़ेगा यहाँ पर सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, then आपको जाना है डिवाइस अनलॉक में, then यहाँ पर जो सेटिंग वाला आइकन है इस पर जाएंगे और यहाँ पर जो एनहेंस पिन प्राइवेसी को अनेबल कर देना है। दूसरा, पिन पैड स्क्रैम्बल को यहाँ पर जो अनेबल कर देना। Then अगली बार जब भी आप फ़ोन पर अनलॉक करने जाएंगे, बेसिकली पिन से आप फ़ोन को अनलॉक करेंगे तो उस केस में जो नंबर आगे पीछे आएंगे जैसे कि यहाँ पर आ रखे हैं, और जब भी आप यहाँ पर बटन को प्रेस करेंगे तो उस केस में यहाँ पर एनिमेशन भी शो नहीं होने वाला। बेसिकली इससे जो आपके फ़ोन की प्राइवेसी बढ़ जाएगी। सो गाइस नेक्स्ट सेटिंग है पासवर्ड प्राइवेसी की। बेसिकली जब भी आप जो किसी ऐप में लॉगिन करते होंगे वहाँ पर जब पासवर्ड एंटर करना होता है तो पासवर्ड जब भी एंटर करते हैं तो वहाँ पर जो लेटर्स वगैरह शो होते हैं, जो भी बेसिकली पासवर्ड डालते हैं वो शो होता है, उसके बाद यहाँ पर डॉट बनता है। तो इस चीज़ को आप बंद कर सकते हैं। इसके लिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग में। सेटिंग पे जाना आपने सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी पे, then जाना है आपने प्राइवेसी पे, then जाना नीचे की तरफ शो पासवर्ड पे, इसको यहाँ पर डिसेबल कर देना। सो अब यहाँ पर हम कुछ भी पासवर्ड डालते हैं, कुछ भी नंबर डालिए, लेटर डालिए, वो यहाँ पर शो नहीं होगा, जो कि पहले कुछ मूवमेंट के लिए शो होता था। इस सेटिंग को आप जो डेफिनेटली कर सकते हैं। सो गाइस नेक्स्ट सेटिंग है कैमरा कैप्चर मेथड की, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपने कर लेनी चाहिए। कैमरे पर जाएंगे, सिंपली सेटिंग वाले आइकन पर जाएंगे और यहाँ पर नीचे की तरफ जाएंगे कैप्चर मेथड पे। यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलते हैं। जेस्चर सेल्फी का मिलता है, इसको एनेबल कर देंगे तो इस तरह से आप सेल्फी में हाथ हिलाएंगे तो आपकी सेल्फी ऑटोमेटिकली क्लिक हो जाएगी। दूसरा है ऑटो स्माइल कैप्चर का, ऐसे में फ्रेम में जितने भी लोग खड़े होंगे तो वहाँ पर जस्ट स्माइल करेंगे तो फोटो अपने आप क्लिक हो जाने वाली। और तीसरा है टैप एनीवेयर टू कैप्चर वाला मेथड, इसको एनेबल कर देंगे तो फ़ोन की स्क्रीन पर, बेसिकली कैमरे की स्क्रीन पर आप जो कहीं पर भी क्लिक करेंगे वहाँ पर ही जो फोटो क्लिक हो जाएगी, जो कि यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है कैमरे की। सो इन सेटिंग को आप बेसिकली कर सकते हैं अपने फ़ोन में। अगर आपने न्यू फ़ोन लिया है Motorola Edge 50 Pro या फिर लेने जा रहे हैं तो इन सेटिंग को बेसिकली आपने कर लेना चाहिए, जिनमें काफ़ी सेटिंग तो मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। सो I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो कर दें लाइक और शेयर कर दें दोस्तों। चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब।